एवर ट्राइड, एवर फेल्ड, ट्राइड अगें, फेल अगें, बट फेल बेटर, वन्स अगें वेलकम तो माई यूटूब चैनल, लोयत इंपोर्ट एंपोर्ट एंप्सपोर्ट्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, आखिरिकार आपको इंपोर्ट और एक्स बाकी लोगों की तरह मापको जूटी तसलिफ बिलकुल नहीं देने वाला कि आप बिना पैसो के भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट बिजनस कर सकते हो, क्योंकि अगर आपको इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर बिजनस करना है, तो आपको मिनिमम इंवेस्टमेंट की ज़रू काटेगरी आती है वो है learning of import and exports जी हाँ learning of import and exports क्यों जरूरी है कोई भी business शुरू करने से पहले आपको उसके बारे में knowledge होना जरूरी है आखरेकार business है क्या और business करते कैसे है उसके pros क्या है, cons क्या है, advantages क्या है और disadvantages क्या है गर आप बिना सोचे समझे business करो गे import exports में, अगर आपको नहीं पता है shipment कैसे करनी है, payment terms क्या है, तो बहुत जादा chances है कि आप कही न कहीं अपना पैसा risk पे लगा रहा है और कहीं न कहीं आपको loss होगा, तो इससे अच्छा पहले सीखिए, उसके बाद import और exports का business कीजिए, मा आपको यह बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि आप मुझसे सीखिए, किसी से भी सीखिए, ऐसे इनसान से सीखिए, जो import export करता है, जो आपको ठीक training प्रोवाइड कर सके, जो आपको step by step गाइड कर सके, अगर आपको कहीं shipment में दिक्कत आती है, तो वो मदद कर सके, इसमें कोई जादा पैसा खर्च नहीं होने वाला, इसमें around 5000 रुपीज to 15,000 रुपीज का खर्चा आता है, डिपेंड करता है, आप कहां से सीखते हो, और किस सीखते हो, और क्या quality की आप knowledge गेन करते हो, तो यह हमारी पहले category थी, learning of import and exports, जिसका खर्चा around 5000 रु जाली है, वो है documentation, इसके बारे मैंने बड़ी detail में video बनाई है, क्या क्या documents चाहिए आपको, और इसको कैसे कैसे त्यार करना है, अगर आपको वीडियो चेक करना है, तो नीचे description में मैंने उसका link mention किया, आप वहाँ पे जाके उसको check कर सकते हो, तो दूसरी category में documentation त्यार करने and marketing, आप कोई भी काम करते हो, बिजनस करते हो, तो लोगों को पता होना चाहिए कि आपका क्या business और क्या काम करते हो, अगर लोगों को नहीं पता होगा, तो आपको पहुचेंगे कैसे आप तक, आपका product कैसे sale होगा, आपको buyer कैसे मिलेंगे, तो इसके बारे मैं एक detail में video ब 40,000 रुपीज आने वाला है, इसके बाद जो हमारी last category है, वो है product financing, बड़ी important category है, प्लीज इसको जहां से समझें, कोशिश कीजिए, आखिरखार product financing होती क्या है, सबसे पहला जो इसमें factor है product financing में, वो है आपका product, आप अपना कौन सा product select करते हो, हो सकता आपका product बड़ा सस्त पे भी कम पढ़ने वाले है, इसके बाद जो इसमें दूसरा factor हम discuss करने वाले है, अपनी fourth category में product of financing में, दूसरा factor है हमारा supplier, आपके पास कैसा supplier है, अगर आपको supplier आपको credit देता है, तो वेलन गूड अगर आपको supplier आपको credit नहीं देता है, तो आपको खुद उसका financing का arrangement करना पड़ेगा, इसके बाद जो हमारा तीसरा factor है, वो हमारी payment time, आप कौन सी payment time पे काम कर रहे हो, आपको कितना advance मिलता है, आपको advance मिलता है या नहीं मिलता, अगर आप LC 100% LC पे काम कर रहे हो, तो अगर आपका supplier आपको credit नहीं देता, तो आपको financing खुद ही करनी पड़ेगी, त payment time काफी matter करती है, आपकी payment time क्या है, अगर आप यह सोचते हो, कि आपका जो buyer है, आपको 100% advance दे देगा, और आप इस field में नए हो, तो आप इस बात को भूल जाए, जो भी लोग आपको ऐसा बोलते है, वो बिलकुल जूट बोलते है, अगर आप field में नए हो, आपने कभी भ percent advance मिले, बट initially आपको नहीं देगा कोई, क्योंकि वो party आपको जानती नहीं है, कोई trust factor नहीं है, क्योंकि आपने कभी party के साथ काम किया ही नहीं है, इसके बाद जो हमारा अगला जो factor इसमें है quantity, आप कितना quantity में अपना product export करना चाहते हो, हो सकता आप एक container export करते हो, हो सकता आप 10 container का आपको order मिले, तो आपके order पर depend करता है, तो आपकी investment कितनी लगने वाली है, तो जो हमारी fourth category में बिलकूल भी कुछ भी fix नहीं है, आपको कितने पैसे लगने वाले है, कितने पैसे नहीं लगने वाले है, हो सकता आपकी financing है बिलकुल zero हो, हो सकता आपकी financing है जो ला supplier से काम नहीं किया, फिर भी दे देगा, वो कैसे देगा, उसके लिए आपको क्या का करना पड़ेगा, अपने supplier से कैसे deal को crack करना है, वो सब चीजे हम आपको अपनी training में, detail में सिखाने वाले हैं, तो हमारी ये total चार category थी, सबसे पहले हमारी जो category थी, learning of import and exports, दूसरी जो हमार आपको समझ में आ चुकी होगी, आपको पता लग चुका होगा, आपको कितना पैसा investment करना है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का business शुरू करने के लिए, अगर आपको कोई doubt है, query है, तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हो, अगर आप भी अपना import और एक्सपोर्ट का business शुरू करना चाहते हो, तो आप हमारा T20 mission जोईन कर सकते हो, जिसमें हम by the end of 2020, 1000 successful importer और ती रहे, let's trade together, thrive together, thank you very much, muchach